Hey guys welcome back to my YouTube channel Mr Mrs vlog में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस मेरी प्रेगनेंसी भी एकदम परफेक्ट चल रही है। सो, काफ़ी दिन बाद मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ गाइस तो आप लोग ज़रूर सपोर्ट करिएगा मुझे। और चलिए गाइस आज मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मैं क्या कर रही हूँ। तो गाइस मेरे घर पे चल रहा है काम, जिसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। क्योंकि गाइस पेंट का काम चल रहा है तो बहुत ज़्यादा डस्ट भी हो रहा है और जिसकी वजह से मुझे खांसी वांसी भी होने लगी है थोड़ा थोड़ा और अभी चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ अपना घर। तो ये है चुप्पी का और मेरा घर। तो गाइस अंदर ही हो रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है मुझे। तो चलिए आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ कि क्या क्या काम हो रहा है। आप लोगों ने मेरे ब्लॉग में देखा था कि पहले जब मैं यहाँ पे रेडी थी तो कुछ काम नहीं हुआ था, लेकिन अभी फाइनली यहाँ पे पुताई उताई हो गया है ऑलमोस्ट। और इसमें भी लगने जा रहा है वॉलपेपर लगेगा इसमें, क्योंकि कलर जो है ना बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है मेरे लिए। और आप लोगों को पता है ये मेरे मामी सास का घर है, लेकिन मैं यहाँ पे रेंट पे रहती हूँ, मेरा अपना घर नहीं है अभी। तो यहाँ पे हम लोग किराए पे रहते हैं और यहाँ पे मुझे एक साल दो महीने समथिंग हो गए यहाँ पे रहते हुए। और यहाँ पे खिड़की भी लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पे खिड़की नहीं था, मैं पर्दा लगा दी थी बट नहीं था, क्योंकि बाजू में मेरे देवर रहते हैं और इधर मैं रहती हूँ तो हमको इतना ज़्यादा परेशानी होता नहीं है। जैसे काफ़ी सारे लोग रहते तो ज़्यादा परेशानी होता, बट ऐसा कुछ है नहीं। तो देखो हॉल का जो है वो पूरा कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे है मेरा बेड है, आप लोग को दिखा देती हूँ। सब ऐसे अस्त बस्त पड़ा हुआ है गाइज़, तो आप लोग माइंड मत कीजिएगा कि ऐसे ख़राब दिख रहा है आपका घर, क्योंकि अभी काम चल रहा है उसकी वजह से। यहाँ पे मेरे सारे चीज़ें पड़ी हुई है, मेरा बेड है, यहाँ पे मेरी अलमारी है। और मैं अपने आप को आप लोगों को दिखा देती हूँ, अपने आप को थोड़ा प्यार, अपने बेबी को भी थोड़ा प्यार कर लेती हूँ। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि मुझे क्या होने वाला है, क्योंकि गाइज़ मेरा जो पेट है ना वो हाथी के सूंड की तरह लंबा होते जा रहा है। तो आप लोग मुझे कमेंट करना कि ऐसा क्यों हो रहा है, मुझे तो समझ में नहीं आता। तो गाइज़ यहाँ पे जो है कार्टून सब में मेरे हर्बल लाइफ प्रोडक्ट का सारा चीज़ें रखी हुई है। तो गाइज़ मैं खाना वाना खा के थोड़ी देर सो गई थी, तो अभी जस्ट उठी हूँ, अपने बालकनी में आई हूँ थोड़ा फ्रेश लगे ला, क्या बोलते हैं, थोड़ा फ्रेश होकर। और यहाँ पे मैं बैठी हूँ, थोड़ी देर के बाद मैं जाऊँगी नीचे कुछ लेने के लिए। तो गाइज़ अभी मैं जा रही हूँ क्योंकि आज चुप्पी का और विनोद का शादी का सालगिरह भी है, तो हम लोग आए हैं यहाँ पे गुपचुप खाने के लिए। यहाँ पे हम लोगों ने लिया है भेल, भेल मुझे खाना था और कुछ नहीं खाना था, तो यहाँ पे हम लोगों ने ले लिए भेल। चुप्पी और मैं बस हैं, किट्टू को नहीं लेकर आए हैं। गाइस यहाँ से आने के बाद मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड फील कर रही थी, थक गई थी और काफ़ी कुछ मैं शूट नहीं कर पाई, उसके लिए सॉरी। और खाना भी मैंने खा लिया है रात का, साढ़े दस बज चुके हैं। यहाँ पे मेरा किट्टू खाना खा रहा है, देखिए किस तरीके से। उधर उसके डैडा खाना खा के सो चुके हैं और यहाँ पे हूँ गाइज़ मैं। सो मिलती हूँ गाइज़ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।